नमस्कार गुड मॉर्निंग एक और नए ब्लोग में आपका स्वागत है देख सकते हैं यहां पर हम लोग फिर से गाड़ी लेकर आ गया है वहीं पर जहां एक बात आया था आपको कि इधर बहुत ही अच्छा खेती होता है सबजी का और पूरा ज्यादा खेती हुआ है देख कि यह गाओ है पूरा अच्छा लगता है यहां एकदम गाओ जैसा यहां का महल है देख सकते हैं अभी मैं ब्रस कर रहा हूं सुबह सुबह हुआ है तो अभी कुहरा था पूरा ठंडा था अभी धूप निकला है और इधर गाई के बच्चे देखिए चोटे-चोटे गाई यह मुल्ली है और आपको और भी दिखाता हूं क्योंकि यह अभी खाली नहीं होगा क्योंकि होगा अभी तो दस बजे के बाद और लोग आएंगे अपना मसीनों सिन लेकर क्रेन क्रेन लेकर के तब खाली होगा इधर मुल्ली लगा हुआ था सब उखाड़ गया अभी होला नहा मुल्ली अभी रेडियो होगा गौभी का खेती आपको दिखाता हूं कि अतला मस दिख रहा है बहुत ही अच्छा दिख रहा है क्योंकि गाउं का एकदम उडिशा में हैं अभी उडिशा में लेकिन या सबजी का खेती बहुत अच्छी तरीका से हो रहा है मैं जब पहली बार आया था तो गोवी बहुत छोटा छोटा था अभी ज़्यादा बड़ा हो गया है देखे यह गोवी का खेती कितना अच्छा दिख रहा है कि पूरा लाइन से कई हजार पवधा है कि गोवी का खेती हुआ है यहां पर कि इधर पाइप अनलोड हुआ है कुछ निदर पाइप अनलोड हुआ है तो आज का यही ब्लोग है अभी खाली करेंगे तो हम दिखाएंगे आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा नमस्कार धन्यवाद